गाईज आपने स्मार्टफोन मार्केट में 35,000 MHz से लेके 6,000 MHz की बैटरी कैपसिटी वाले स्मार्टफोन जरूर ही देखे होंगे लेकिन गाईज आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यूनि हर्स के टैंक 3 स्मार्टफोन के बारे में ये गाईज है स्मार्टफोनों का बाप क्योंकि इसमें आपको देखने को मिलती है 23,800 mAh की बैटरी इसलिए गाईज इसमें बैटरी बैक अप है लगबग 150 गंटे से भी ज़्यादा नॉर्मल यूजस में और लगबग 2000 गंटे से भी ज़्यादा इस्टेंड बाई मॉड में इसलिए गाईज ये आपको ऐसी फील देगा कि आपने कोई पावर बैंक में सारे स्मार्टफोन के कंपोनेंट्स को फिट कर लिया है और उसे यूज कर रहे हैं क्योंकि गाईज इसका बैटरी बैक अप सबसे ज़्यादा है इक्जिस्टिंग स्मार्टफोन की तुला में इसलिए गाईज हम इसे कह रहे हैं स्मार्टफोनों का बाब अब अगर हम बात करें इसके आउटर लुक की तो गाईज इसका आउटर लुक हमें कुछ ऐसा देखने को मिलता है जहां पर गाईज इसकी जो थिकनेस है वो है 31 mm यानि कि गाईज ये 3.1 cm मोटा फोन है और गा इसलिए गाईज आपको इसे हाथ में पकड़ने के लिए भी ज़्यादा ताकत लगानी पड़ेगी और फ्रंट साइड में हमें देखने को मिलती है 6.79 इंच की 120 हर्ट्स रिफ्रेस रेट वाली एक फुल एच्डी प्लस डिस्पले और साथी में गाईज इसमें टॉप सेलफी कैमरा जो की गाईज फेस लॉक को भी सपोर्ट करता है और पीछे की साइड में हमें देखने को मिलते हैं 4 चार कैमरा जिसमें जो मेन कैमरा है वो है 200 मेगापिक्सल का साथी में तीन और भी कैमरा है 64 मेगापिक्सल का नाइट फोटोग्रैफी के लिए 50 60 MP का wide angle camera और साथी में 8 MP का telephoto camera इतना ही नहीं हमें नीचे side में देखने को मिलती है एक flash light वो भी कोई airy dairy flash light नहीं है ये गाइस flash light है 5 बाट की और गाइस इसकी brightness इतनी sufficient है कि गाइस अगर इस flash light को कोई on करेगा direct sun light में तो वहाँ पर भी गाइस ये पता चलती है साथी में अगर हम बात करें इसकी left side की तो guys यहाँ पे top side में हमें देखने को मिलते हैं दो buttons जो की guys customizable buttons हैं इनको guys आप अपने हिसाब से customize कर सकते हैं की guys पहले button को प्रसकने के बाद कौन सा action होगा और दूसरे button को प्रसकने के बाद कौन सा action होगा और इसी के नीचे side में हमें देखने को मिलते हैं दो और buttons जो की guys है volume buttons जैसे किसी भी normal smartphone में होते हैं बैसे ही guys volume buttons इस smartphone में भी हैं और साथी में अगर हम बात करें तो right side में हमें देखने को मिलता है एक power button इस smartphone को power on, power off या lock mode में डालने के लिए और इसमें 120 watt की fast charging का भी option available है यानि कि guys इसमें 90% battery charge हो जाती है मात्र एक घंटा 30 मिनट में यानि कि guys डेड़ घंटा charge गरके आप इसे डेड़ साओ घंटे तक चला सकते हैं और ये दो nano sim को भी support करता है साथी में guys ये 5G connectivity को भी support करता है लेकिन guys इसमें कोई भी e sim का option नहीं है यानि कि ये e sim को support नहीं करता है इसलिए guys यहाँ पर थोड़े से बात बमजोर नजर आते हैं तो guys अब अगर हम बात करें इसके internal specifications की तो guys इसमें आपको 32GB की RAM और 512GB की internal storage देखने को मिलती है जो की guys काफी ही जाधा sufficient है और guys साथी में ये Android operating system पर based है और guys इसमें Android 13 पहले से ही pre-loaded है जो की guys अभी 1.5 साल पहले launch हुआ था लेकिन guys इसमें Android 14 जो की अभी recently launch हुआ है बो guys अभी pre-loaded रूप से नहीं आ रहा है उसे guys आपको बाद में update करना पड़ेगा तभी guys आप इस पे Android 14 का lab उठा पाएंगे और guys साथी में अगर हम बात करें तो guys इसमें जो आपको processor देखने को मिलेगा बो guys है MediaTek का Dimensity 8200 जो की guys अगर हम processor की ranking list में देखें तो guys ये 22 rank पर आता है तो guys ये processor के मामले में थोड़ा सा कमजोल लगता है अगर इसमें Snapdragon 8 generation 3 होता तो guys ये काफी अच्छा होता लेकिन guys इसमें 22 rank बाला processor है इसलिए guys इसको हम इस प्रकार तुलना कर सकते हैं और अगर हम बात करें तो guys नीचे की side में आपको देखने को मिलेगा USB Type-C port और ये reverse charging को भी support करता है यानि कि guys इससे आप कोई भी अपना normal smartphone को भी charge कर सकते हैं तो guys ये बन जाएगा power bank और उस smartphone को charge करेगा तो guys इसलिए हमने शुरुवाती में कहा था कि इसे आप ऐसे समझ सकते हैं या ये आपको ऐसी same feeling देगा जैसे कि आपने कोई power bank में सारे smartphone के component fit कर दिये हो और इसमें आपको नीचे की side में देखने को मिलेगी 3.5 mm की headphone audio jack और guys ये 5G internet connectivity को भी support करता है लेकिन guys ये एक चीज को नहीं support करता है वो है wireless charging technology इसलिए guys इस technology में बाप खोड़े से पीछे नजर आते हैं और guys साथी में इसके box में आपको बाप के साथ cable प्लस charger दोनों चीजें मिलती है तो guys ये काफी अच्छी बात है बनना most of the smartphones में कोई box में charger ही नहीं होता अलग से purchase करना पड़ता है लेकिन guys इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है इसमें आपको box के अंदर ही charger मिल जाता है तो guys आप सोच रहोंगे कि इसके feature तो कुछ ज़्यादा ही गिनादी है लेकिन ये तो बता दोगी इसका price क्या है और ये कहां से मिलेगा तो guys अगर हम बात करें इसके price की तो जो इसका international price है वो है 499 dollar यानि कि Indian rupee में ये होते हैं लगवा लगवा 43,000 रुपए के आसपास और guys साथी में ये कई अलग-अलग websites से मिल जाता है जैसे कि एक website है guys AliExpress तो guys उसके साहता से आप order कर सकते हैं बहाँ price जो है कुछ 42,800 रुपए के आसपास है या guys कई अलग-अलग और भी websites है खुद इनी की website है नी का खुद श्टोर है वहाँ से भी आप order कर पाएंगे इसलिए guys इस बात का आपको ध्यान रखना पड़ेगा और guys फिर आपको इनी सब websites पर depend रहना पड़ेगा अगर आपको इस smartphone को purchase करना है तो guys ये हमने देखा smartphone के बाप यानि की universe tank 3 smartphone के बारे में साथी में guys इसमें आपको highest battery capacity देखने को मिलती है कोई भी normal smartphone इसके आसपास भी नहीं है और guys साथी में इसलिए इसमें आपको battery backup भी काफी ही अच्छा देखने को मिलता है तो guys अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप इस वीडियो को like करें अपने friends और family members के साथ share करें साथी में ऐसी useful जानकारी के लिए आप चसका फारियू चैनल को भी subscribe करने वेल आइकन दवाना ना भूलें जिससे की हम जो भी latest वीडियो डालें वो आप तक सबसे पहले पहुँच पाए और guys मिलते हम आप से अगले वीडियो में धन्यवाद